तो दोस्तो सब्सक्राब कीजिए मेरी चानल को और इस बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको अगला अपडेट जल्दी मिल जाए आज के वीडियो के अंदर आपके लिए लेका हैं डिटीशी टाइल कटर टूल दोस्तो अगर आप टाइल्स फिटिंग का काम करते हैं और टाइल्स को गरंडर से कटर से कटिंग करते हैं तो उसके अंदर चिपिंग वगेरा उड़ती है जिससे कारण जोइट वगेरा हमारा सही से नहीं मिल पाता तो आज के वीडियो में आपके लिए हम डिटीशी टाइल कटर टूल लेके आए हैं तो इसकी अन्बोक्शिंग आपको करके दिखाएंगे इससे आपको टाइल्स फगेरा भी कटिंग करके दिखाएंगे अगर आप इस टूल को खरीते हैं दोस्तो तो इसको केशे खरीते ह अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो दोस्तो तो आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आये तो आप इसे Likes करें अपने दोस्तों में आगे शेयर करें तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो यह जो टूल आपको हम धिका रहे दोस्तो इसको खूल के और भार निकालके भार के वह vist campaigns कते हुइं topics तो हिस्पीजिस्पीर पूरा। आंट तक देह कर देख obecं। दोस्तो दिखते हैं कि एह अप धेक्वित सब्साग्छी में दे हुआ है। तो मैं आपको जो भी इसके अंदर सामान है दोस्तो हर सामान को पहले बाहर निकाल लेता हूं फिर उसके बाद में आपको हम बताएंगे दोस्तों इसका जो सामान है हमने पूरा बाहर निकाल लिया है अब मैं आपको बताता हूँ जैसे कि इसके साथ में आप देख सकते हैं एल्की आरही है जैसे कोई नट वगेरा टाइट करने के लिए होता है और इसके साथ में जैसे ब्लेड आपको हम दिखाते हैं दो ब्लेड आपको मिल रहा है दोस्तों ये ब्लेड आ रहा है इसके साथ में और इसके साथ में एक हैंडल भी आ रहा है और आपको ये चार गोटी मिल रही है जैसे कि ये जो प्लास्टिक की गोटी है दोस्तों यहां पर लगती है इसको आप चेंज कर सकते हैं जैसे कि अगर आपकी खतम होजाएं तो आप उसको भी लगा सकते हैं तो चार गोटी आपको एक्सटा मारे यह पूरी जो फिटिंग ए यह रही है और यह टाइल कप्र पृपनर है दौस्तो तो इस घुल से आप टैब्र को गटिंग कर तो दोस्तु आप देख सकते हैं, हमारे पास में यह विटर प्रेप्टाइल से 2 फिट के अंतर हैं, तो अब मैं आपको इससे कटिंग कर के दिखाता हूँ, तो एक बाद हम गुलिया काम में लेरें, दोस्तो बिल्कुल सीधा कटिंग करने के लिए, अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसको टाइल्स को हम कैसे कटिंग कर रहे हैं अब दोस्तों आप देख सकते हैं इसके अंदर जो इस्प्रेज आया है आपको इस ब्रेकर से स्क्रेज को मिलाना है तो इसके अंदर आप देख सकते हैं यह आप पर सेंटर पॉइंट होता है और जो इस्क्रेज आप लगाए टाइल्स के उपर इसको आपको पूरा सेंटर के हिसाफ से मिलाना है इसको हम लूज करेंगे पहले अब हमारा जो स्क्रेज है दोस्तों बिल्कुल शेंटर पॉंच से मिल चुका है तो इसको अब हम उपर से टाइट करेंगे तो जैसे जैसे आप टाइट करेंगे दोस्तों आपकी जो टाइल से जो अपनी जगा से पूरी कटिंग हो जाएगी का आप देख सकते हैं तो यह जो टाइल से कुछ इस परकार से कटिंग होती है इस टूल से तो बहुत असान तरीके से आप बड़ी से बड़ी टाइल को कार सकते हैं दोस्तों इसको खरीते कैसे हैं वह भी मैं आपको बता दूँ के वीडियो की स्क्रिन के उपर जो नंबर चल वीडियो बस इतना ही अगर आपको हमारा आजका वीडियो पसंद आता है तो आप इसे Like करें अपने दोस्तों में आगा Share करें ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब गरें तो चलिए आपसे फिल मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए मेरी चानल को और इस बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको अगला अपडेट जल्दी मिल जाए